तो भाईया रविंदर जड़ेजा इजबे काफी दिनों बाद टीम इंडिया में वापसी कर रहे रविंदर जड़ेजा ने इंडिया वर्सेज ओस्टेलिया के पहले टेस्ट मेच में पांच विकट लेकर अपना जलवा भिखेर दिया रविंदर जड़ेजा के इस सांदार परदसन से सभी बहुती ज़्यादा खुस थे लेकिन भाईया ओस्टेलिया वाले इससे बिल्कुल भी खुस नहीं थे रविंदर जड़ेजा की बोलिंग के आगे ओस्टेलिया की पूरी टीम तास के पत्तो की त्रैप बिखर गई और यह बात ओस्टेलिया वालों को हजम नहीं हुई उन्होंने पहले पिचका रोना रोया उसके बाद रविंदर जड़ेजा पर बोल टेमपरिंग के आरोप लगा डाले दरसल हुआ यह कि 45 ओर में रविंदर जड़ेजा ने मौमस सिराज के हाथ से क्रीम ली और उंगली पर लगाई दरसल यह क्रीम जब अंगुलियों में पेन हो और बोल पर ग्रिप अच्छी रहे इसलिए लगाई जाती है और ऐसा सबी खिलाडी करते हैं लेकिन ओस्टेलिया वालों ने इसे बोल टेमपरिंग का नाम दे दिया क्रिकेट अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहे